आखिर वर्तमान में भविश्य की एक जलक पाने के लिए आप क्या कीमच चुका सकते हैं? क्या भविश्य को चानने के बाद आप उसका लाब उठा पाएंगे या यह अवसर भी आप खो देंगे? स्टॉक जो आप बेच न सके वो जमीन जो आप खरीद न सके वो अवसर जिसका आप लाब न उठा सके और ऐसे कितने अवसर आपके जिन्दगी में दस्तक देने वाले हैं? यह आपका आखरी अवसर भी हो सकता है इसलिए ध्यान दीजिए हर दशक में एक बड़ा परिवर्तन आता है 1970 में VCR, 1980 में Personal Computer, 1990 में Internet जिन्होंने 80 के दशक का फायदा उठाया वे Millionist बने जिन्होंने 90 के दशक का फायदा उठाया वे Billionist बन गये अब आप क्या सोचते हैं? क्या होगा आने वाले सालों में? दुनिया के मशूर Economist Paul Zen Pilser का कहना है कि आने वाले दशक में सालाना एक ट्रिलियन डॉलर वेलनेस इंडिस्ट्री पर खरचा जाएगा ये होगा लोगों को हेल्दी, सुन्दर, कम उम्रवाले दिखाने के लिए एवन बिमारियों से बचाने के लिए जरा सोचिए, पीस साल पहले इस बेलनेस इंडिस्ट्री का कोई ना मुहिशा नहीं था और आज ये तकरीबन तीन सो बिलियन डॉलर सालाना के इंडिस्ट्री बन चुकी है जितना कि सालाना नए ओडो मॉबाइल्स पे खरचा जा रहा है आज तीन सो बिलियन डॉलर और इस दशक के अंद में एक फ्रिलियन डॉलर यानि एक हजार बिलियन डॉलर सालाना जरा गनित लगाईए ये तीन सो परसेंट ग्रोथ है आखिर ऐसी ग्रोथ कैसे मुम्किन है ऐसी ग्रोथ कैसे सोची जा सकती है इसका जवाब है बेबी बूमर्स ये बेबी बूमर्स पिछले 20 सालों से दुनिया की अर्थिय वस्ता को दिशा देते आ रहे है क्या समय नहीं आया कि हम इसका लाव उठाएं ये वे लोग है जो 40 से 50 साल के उमर के होते हैं और अपने कमाने के चरम उमर में होते हैं ज्यादा पैसा कमा के ज्यादा खर्च करने की शक्ती रखते हैं ये जिम्यवार है हाउजिंग, आटोमोबाइल, कम्प्यूटर्स और इंटरनेट के शेतर में विकास के लिए संचेव में कहा जाया तो ये लोग देश के अर्थिय वस्ता के 12 trillion dollar में से 6 trillion dollar अपने जरूरतों पर खर्च करते हैं अर्थ विवस्ता के GDP के 50 पर्थिशित हिस्टा है और अब ये जोवन जा रहा है है और 8 trillion dollar उस 6 trillion dollar की अर्थ विवस्ता में अपने सब से अन्मोल धरवर को बचाने के लिए, जो है यावन यावन असमें बुड़ापा रोकना स्वास्थे वेलनेस आने वाले दशक की क्रांती आने वाले दशक में लोग एक ट्रिलियन डॉलर इस वेलनेस इंडूस्ट्री पे घर्च करेंगे और ये बहुत तेजी से होने वाला है जो बदलाव पहले दशकों में हुआ करते थे आज कुछ चंद वर्षों में या उससे भी कम समय में हो जाया करते हैं जब 1908 में हेंडरी फोर्ड ने मौडल्टी फोर्ड काविश कार किया था तब आटो मौबाइल इंडिस्ट्री को एक ट्रिलिन डॉलर इंडिस्ट्री बनने के लिए सत्तर साल लगे था 1908 में जब आइडियम ने पहले एक परसनल पीसी बाजार में छोड़े तो महज एक दशक में ही आटो मौबाइल की सेल को बचार दिया और एक ट्रिलिन डॉलर इंडिस्ट्री बन गई अब वेल्रेस इंडिस्ट्री अगले पात सालों में ही अगली ट्रिलिन डॉलर इंडिस्ट्री बनने जा रही है एक ट्रिलिन डॉलर साल आना यानी प्रति रिन दो पॉइंट साथ मिलिन डॉलर एक सो चोदा मिलियन डॉलर प्रती घंटे या प्रती मिलेट एक पॉइंट नौ मिलियन डॉलर 1912 के दशक में मिलियन डॉलर परिवारों की संख्या 3.6 मिलियन से बढ़कर 7.2 मिलियन हो गई थी अर्थ शास्री फिल्सर के अनुसार 3.6 मिलियन से अधिक परिवार अगले 5 साल में मिलियन डॉलर परिवार बनने जा रहे हैं जिसमें से अधिक तम परिवार वेलनेस इंडॉस्ट्री से होंगे तो कैसे कैश कर पाएंगे आप इस वेलनेस करांती में आपके पास चार पर आये हैं पहला प्रैक्टिशनर, दूसरा मैनिफेक्शरर, तीसरा रिटेलर, चार दिस्ट्रिब्यूटर प्रैक्टिशनर यानि डॉक्टर्स, नेच्रो पैथ, नेच्रो हीलर्स, मैसाज थेरापिस्ट इसमें से कमा पाएंगे, अगर वे बाकी के बड़े-बड़े खर्चे पूरे कर पा रहे हैं ये तो टाइम वर्सेज मनी है, ज्यादा समय देंगे, तो ज्यादा पैसा कमाएंगे मैनिफेक्शरर, एक बहतरी नफसर, अगर आपके पास है करोडो रुपे इंफ्रास्ट्रक्चर, पेटेंट्स, रिसर्च, शिपिंग, रिसीविंग आदी पे खर्च करने की रिटेलिंग, बैटरी नफसर, अगर आपके पास लाखो रुपे, फ्रेंचाईजी फीस भरके साथो दिन काम करने, एडविट्राइसिंग, इंवेंट्री और एंप्लॉईस को संभालने की योग्यता डिस्ट्रिबूशन, जी हाँ, ये हैं वे लोग जिन्होंने पिछले तीस सालों में सबसे ज़्यदा खमाया मैनिफेक्चरर्स से भी ज्यादा, केवल उत्पादों को बेहतर तरीके से डिस्ट्रिबूट करने के तरीके ढोलता जहाँ एक और वालमार्ट के सैम वाल्टन और फ्रेडक्स के फ्रेट स्मेथ ने उन उत्पादों को उपभोगताओं तक डिस्ट्रिबूट करने के बैतर तरीके खोजे जिन उत्पादों के बारे वे पहले ही जानते थे वहीं दूसरी और इस दशक के नए डिस्ट्रिबूशन मिलेनेर्स उन उत्पादों को डिस्ट्रिबूट करते वे नजर आएंगे जिनके बारे उपभोगताओं को शायद पता भी नहीं होगा नए डिस्ट्रिबूशन मिलेनेर्स जैसे अमज़न डाट कॉम के जेफ बेजो जिनोंने उपभोगताओं को नए नए उत्पादों ये वे नए डिस्ट्रिबूशन चैनल्स के बारे एजुकेट करके अपने किसमें चमकाई ये बिजनेस वेचार की गती से चलता है नए और बेटर उत्पाद बेटर डिस्ट्रिबूशन बेटर अवसर क्यों क्योंकि 78 मिलेन बेबी बूमस को रोकना अब नामुम्किन है वे बड़िया जिन्दगी जीना चाते हैं वे बड़िया और बड़ी बड़ी गाडियों में घूमना चाते हैं वे बुड़ापे को रोकना चाते हैं और वे इसलिए कुछ भी खर्च करने के लिए तेयार है अपने आपको स्वस्त जवान और और जवान बनाये रखने के लिए अगले पांच सालों में ये लोग खर्च करने वाले हैं तीन सो बिलियन डॉलर से एक ट्रिलियन डॉलर हर साथ किया आप तयार हैं इस बहती गंगा में हाथ धोने के लिए जो शक्स ने आज आपको वेलनस इंडिस्ट्री से रूब रू करवाया है वे आपकी मदद कर सकते हैं कैसा बिजनस मौडल में जो अल्वेड़ी सक्सेश्फुल और प्रोवन है अब आप भी शुरू कर सकते हैं पार टाइम अपने घर से बिना जादा पैसा लगाए बिना एंप्लॉई रखे बिना किसी जंजट के आपके खाली समय में किया गया गैसा बिजनस जिससे आप हर महीने हजारों से लाखों रूपे तक कमा सकते हैं और पा सकते हैं अद्भूत टैक्स अडवांटेज भी महसूस कीजिए कि ये 19 वसी है और 25 वर्षिये बिल गेट्स भश्य में कम्प्यूटर के शेत्र में अपार संभावना उसे आपको अबगत करा रहे हैं और आपको अपना पार्टनर बनाना चाते हैं तो क्या अब आप इस प्रस्ताव को ठुकरा पाएंगे सैम वाल्टन ने वाल्मार्ट की शुरुआ तब की जब वे 44 साल के थे और 61 साल की उम्र में वे धुनिया के सबसे अमीर रिक्ती बने तो अब कौन सा बहाना बनाएंगे या एक बात तो तैह है अगर आपने इस वीडियो को गभीता से देखा है तो आप अपने आने वाली पीडियों को ये नहीं बोल सकते कि आपको पता नहीं था जब आपके बच्चे और पोते आपसे 21 रिसदी की महान करांती के बारे में पूछेंगे तो आपके पास में क्या चवाब होगा कि आप अपने वक्त के साचे में ढलकर अवसर का पूरा लाव उठाने की गाथाओने सुनाएंगे या तरह तरह के बहानों से अवसर खो देने की सफाई देंगे आकड़े सही है, खुझान सही है, वक्त सही है और इश्वर कितने अवसर आपकी जोली में डालेगा कुछ भी करिये दोस्त, लेकिन ये अवसर हाथ से मज जाने दे